नमस्कार, मैं ईशा भार्गव, स्वागत है आपका पचहत्तर जिलों की पचहत्तर खबरों में। निकाय चुनाव को लेकर सी एम योगी की अपील, सी एम योगी की प्रदेश की जनता से अपील, वोट का सही इस्तेमाल करने की अपील की। घर पर बमबाजी कर दबंग युवक ने फैलाई दहशत, एक घर पर बमबाजी होने से आसपास रहने वालों में हड़कंप, सूचना पर पहुंची पुलिस से पहले ही दबंग हुआ फरार। सपा ने चुनाव संचालन समिति का किया गठन, बनाई गई छह सदस्यीय चुनाव संचालन समिति, राष्ट्रीय सचिव अरविंद सिंह गोप सहित समिति में शामिल। लखनऊ में एल डी ए के नाम पर हो रही पार्किंग की वसूली, पार्किंग शुल्क वसूली का वीडियो हुआ वायरल, पुलिस की बैरिकेडिंग लगाकर की जा रही पार्किंग की वसूली। टिकट बंटवारे को लेकर कायस्थ समाज में रोष, निकाय चुनाव में कायस्थों की उपेक्षा पर संगठन ने जताया रोष, लखनऊ कायस्थ समाज के मुख्य संयोजक ने जताया रोष। कानपुर के किदवई नगर में स्कूल में लगी भीषण आग, यू पी किराना सेवा समिति विद्यालय में लगी आग, स्कूल कर्मचारियों ने आग पर पाया काबू। हमीरपुर में नदी में डूबने से दो बच्चों के मिले शव, लगभग बीस घंटे बाद मिले दोनों बच्चों के शव, बेतवा नदी में नहाने गए थे दोनों बच्चे। अमेठी में युवक का शव मिलने से मचा हड़कंप, परिजनों के साथ ग्रामीणों ने जताई हत्या की आशंका, सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लिया। उन्नाव में नाबालिग गैंगरेप पीड़िता के घर दबंग आरोपियों का टूटा कहर, आरोपियों पर पीड़िता के घर पर आग लगाने और मारपीट का लगा आरोप। बुलंदशहर में संदिग्ध परिस्थितियों में सिर में गोली लगने से विवाहिता की मौत, पुलिस को मृतक के शव के पास कमरे में ही पड़ा मिला अवैध तमंचा, पुलिस ने मृतका के पति को हिरासत में लिया। एल डी ए ने अवैध निर्माण पाए जाने पर सुपरवाइजर समेत पांच को किया निलंबित, निलंबित हुए सुपरवाइजर समेत पांच लाख लोग पांच लोग देखते हैं मोहान रोड के आसपास की योजना। लखनऊ में कामाख्या मंदिर के पास फायरिंग कर बदमाश फरार, मौके पर पहुंची पुलिस, खोखा बरामद कर आरोपियों की तलाश में जुटी।
चुनाव के चलते मैच पर मंडरा रहे संकट के बादल छटे। अब तीन मई को होगा एल एस जी और सी एस के के बीच मैच। पहले यू यहां मुकाबला चार मई को इकाना स्टेडियम में होना था। औरैया में दिव्यांग भाई बहन शिकायत लेकर पहुंचे एस पी ऑफिस। एस पी ने मामले की जांच कर कार्रवाई करने के दिए निर्देश। हमीरपुर में अजीबोगरीब शादी क्षेत्र में बनी चर्चा का विषय, युवक ने किन्नर की मांग में भरा सिंदूर। सी एम योगी को दी जान से मारने की धमकी, फेसबुक और ट्विटर पर पोस्ट हुई वायरल, मुकदमा हुआ दर्ज। निकाय चुनाव से पहले सपा रालोद गठबंधन, तीन सीटों पर सपा ने उतारे प्रत्याशी, रालोद दो दिन में लिस्ट करेगा जारी। बरेली में महापौर टिकट के लिए खींचतान, सपा में टिकट मिलने के बाद शुरू हुई गुटबाजी, बी जे पी का सस्पेंस देकर बसपा ने टिकट होल्ड पर रखा। बांगरमऊ में निकाय चुनाव की तैयारियां जोरों पर, सपा अध्यक्ष पद के लिए छब्बीस ने कराया नामांकन, सुरक्षा के रहे सख्त इंतजाम। इमरान मसूद ने यू पी कानून व्यवस्था पर उठाए सवाल, सहारनपुर में बोले अब तो हमें भी डर लगने लगा है, कोई हमें ना गोली मार दे। ग्रेटर Noida में ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेसवे पर सड़क हादसा, दो लोगों की मौत और दस घायल, मिनी ट्रैवलर बस में थे सवार। इंटरनेट सेवा ठप होने से आठ सौ करोड़ का नुकसान, ऑनलाइन पेमेंट, टैक्सी, भोजन बुकिंग सहित सभी डिजिटल सेवाएं रही ठप। सुल्तानपुर में दो युवकों को दबंगई पड़ी महंगी, रुपए के लेन देन में गाड़ी चढ़ाने का किया था प्रयास, कोर्ट ने दिया एफ आई आर दर्ज करने का आदेश। अंबेडकर नगर में पुलिस और बदमाश में मुठभेड़, पच्चीस हजार के इनामी मनोज के पैर में लगी गोली, एक सिपाही भी घायल। इटावा में चार आरोपियों को न्यायालय ने दिया आजीवन कारावास, दस हजार का जुर्माना, लूट व हत्या का था मामला। छेड़छाड़ दुष्कर्म का प्रयास करने पर पांच साल की जेल, बुलंदशहर कोर्ट ने आरोपी पर लगाया सत्ताईस हजार का जुर्माना।
संत कबीर नगर के मेहदावल में युवक ने फांसी लगाकर दी जान, कमरे में पंखे से लटकता मिला शव, शराब पीने का आदी था युवक। हाथरस में सपा ने उम्मीदवार किए घोषित, पालिका अध्यक्ष पद पर लल्लन बाबू एडवोकेट बने प्रत्याशी, दूसरे चरण में होगा मतदान। बरेली में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी, सड़क पर उतरे अफसर, शांति एवं कानून व्यवस्था को देखते हुए आई जी और एस पी ने लिया जायजा। प्रयागराज के यमुना में डूबने से तीन दोस्तों की मौत, दरियाबाद से नाव से आए थे महेवा घाट, नहाते समय गहरे पानी में चले गए। क्रेडाई के नेशनल चेयरमैन बने मनोज गौड़, इक्कीस राज्यों में है क्रेडाई, तेरह हजार से ज्यादा real estate developers member. Ticket ना मिली तो नेताजी ने कर दी बगावत, झांसी में भाजपा, सपा और बसपा से बगावत कर चार प्रत्याशियों ने निर्दलीय ताल ठोकी। आजमगढ़ में लोहरा चौकी के नवनिर्मित भवन का लोकार्पण, मुख्य अतिथि बने आरक्षी ओम प्रकाश यादव। नालों की सफाई की ड्रोन से होगी निगरानी, अलीगढ़ में बरसात से पहले नगर निगम ने शुरू किया अभियान, चौबीस घंटे में उठेगी सील्ट। पुलिस कमिश्नर ऑफिस में युवती ने खाया जहरीला पदार्थ, युवती ने अपने रिटायर दरोगा फूफा पर लगाया यौन उत्पीड़न का आरोप। उन्नाव में गैंगरेप पीड़िता के घर आरोपियों ने लगाई आग, पीड़िता का सात माह का बच्चा और बहन झुलसे, जमानत पर जेल से छूटे थे आरोपी। पत्नी के हत्यारोपी पति को दस साल की जेल, दस हजार का जुर्माना भी लगा, छह साल पहले अवैध संबंध में की थी हत्या। बदायूं में पुल के नीचे मिला युवक का शव, लोगों ने मानसिक रूप से विक्षिप्त बताया, पुलिस शिनाख्त करने में जुटी। दिल्ली से आ रहे लोगों में कोरोना संक्रमण ज्यादा, कानपुर में लगातार बढ़ रही संक्रमण की चैन, कोविड संक्रमित तीस पेशेंट लापता चालीस। अमरोहा में छेड़खानी करने वाले को पांच साल की जेल, दस हजार का जुर्माना लगा, पांच साल पहले दस साल की बच्ची से की थी अभद्रता।
अमरोहा में गो तस्कर की संपत्ति कुर्क, गैंगस्टर एक्ट के तहत हुई कार्रवाई, पशु तस्करी में कई केस हैं दर्ज। कन्नौज में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, एक के पैर में लगी गोली, चैन स्नैचिंग के मामले में चल रहे थे फरार। हरदोई में सड़क हादसे में बाइक सवार की मौत, एक साथी घायल, सांस्कृतिक कार्यक्रम में जाते समय वाहन ने मारी टक्कर। बिजली विभाग के एक्सीएन ने फांसी लगाकर की आत्महत्या, पिछले एक साल से थी विभागीय टेंशन, प्रयागराज के रहने वाले हैं। नगर निकाय चुनाव को लेकर एक्टिव मोड में गाजीपुर पुलिस, भारी पुलिस फोर्स के साथ अफसरों ने शहर की सड़कों पर की पैदल गश्त। पीलीभीत में फिर अपनी सरकार पर बरसे वरुण गांधी, भ्रष्टाचार को लेकर बीजेपी सरकार पर कसा तंज। अतीक अशरफ की शूटर लवलेश का परिवार ताला लगाकर गायब, सन्नी गांव बना छावनी, कासगंज के अरुण की फैमिली नहीं मिली। अतीक अशरफ के तीनों शूटर्स नैनी से प्रतापगढ़ जेल शिफ्ट, तन्हाई बैरक में रखे गए हैं। हत्याकांड में दोषी गठित। दो वाराणसी में आज हीट वेव का अलर्ट, भीषण गर्मी और लू के चलते डी एम ने बदली स्कूल टाइमिंग, सुबह सात बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक खुलेंगे स्कूल। मेरठ में पानी भरने को लेकर विवाद, दो पक्षों में खूनी संघर्ष, चार लोग घायल, दो लोगों को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पीलीभीत में नशे से धुत कार सवारों ने मचाया उत्पात, मामूली विवाद में ट्रक चालक को पीटा, जमकर की पत्थरबाजी। प्रयागराज में इंटरनेट ठप होने से हुआ आठ सौ करोड़ का नुकसान, ऑनलाइन पेमेंट नहीं हुए, आधी रात से इंटरनेट शुरू। बिजनौर में गुलदार का आतंक, रिहायशी इलाकों में घुसे कुत्ते को बनाया निवाला, सी सी टी वी में कैद हुई गुलदार की गतिविधि। कन्नौज में तालाब में डूबकर किसान की हुई मौत, मछली पालन के लिए खुदवाया गया था तालाब, नहाते समय डूबा किसान।
वाराणसी बाबतपुर मार्ग पर भीषण हादसा, ट्रक और ट्रे, ट्रेलर की टक्कर में ट्रक चालक की मौत, तीन घायल, वाहन काटकर निकला निकाला गया शव। धनौरा में युवक ने फांसी लगाकर दी जान, कमरे में फंदे पर लटकता मिला शव, परिवार वालों से हुई थी मामूली कहासुनी। कोविड मरीजों के साथ बढ़ रहे बुखार के मरीज, स्वास्थ्य महकमा अलर्ट, संक्रमितों को होम आइसोलेट किया गया, दी जा रही सभी दवाएं। श्रावस्ती में निकाय चुनाव को लेकर आबकारी विभाग अलर्ट, अवैध शराब निर्माण और बिक्री के खिलाफ चलाया गया अभियान, आबकारी निरीक्षक ने टीम के साथ की छापेमारी। मेयर संयुक्ता संयुक्ता भाटिया की तबीयत हुई खराब, घबराहट और बेचैनी के कारण अस्पताल में हुई भर्ती, हार्ट अटैक की आशंका। मथुरा जिला संयुक्त चिकित्सालय में लगी आग, पैथोलॉजी लैब में आग लगने से मचा हड़कंप, दमकल की दो गाड़ियां ने पाया काबू। अलीगढ़ में एक लाख दहेज ना देने पर लौटी बारात, जयमाल के बाद दहेज की जिद पर अड़ गया दुल्हा, फिर लेने से किया इनकार। उत्तर प्रदेश सरकार में पूर्व मंत्री शारदा प्रताप शुक्ला का निधन, मेदांता अस्पताल में ली अंतिम सांस, काफी दिनों से बीमार चल रहे थे पूर्व मंत्री शारदा प्रताप शुक्ला। मऊ में भार गांव के जंगल में लगी भीषण आग, दमकल की कई गाड़ियां आग बुझाने में जुटी, तेजी से फैल रही आग। बस्ती में धर्मराज हत्याकांड का हुआ खुलासा, प्रेमी के साथ मिलकर पत्नी ने की हत्या, आरोपी पति प्रेमी और शाड़ू के साथ गई जेल। करौली सरकार को डॉक्टर से मारपीट में क्लीन चिट, बाबा के तीनों चेलों के खिलाफ मारपीट में चार्जशीट दाखिल, पुलिस की जांच पर उठे सवाल। ए बी वी पी नेता को मिली धमकी, अतीक अशरफ जैसा हश्र करने की मिली धमकी, धमकी की रिकॉर्डिंग सोशल मीडिया पर वायरल, मामले की जांच में जुटी पुलिस। कांस्टेबल ने बीच सड़क पर पत्नी को बेरहमी से पीटा, कानपुर में गुंडों के साथ पीटा, फिर सड़क पर खींचा, अगवा करने की भी की गई कोशिश।
अतीक अशरफ केस में एस I T ने शुरू की जांच, रिक्रिएट कर सकती है क्राइम सीन। तीनों हमलावरों से पूछताछ के लिए रिमांड एप्लीकेशन दाखिल करेगी। गाजीपुर में एस डी एम का सरकारी आवास में शव मिला, बेड पर पड़ी थी डेड बॉडी, तीन दिन पहले मिलकर गए थे परिवार वाले। मेरठ में पूर्व प्रधान के बेटे की गोली लगने से मौत, दोस्त बोले बाइक से उतरा, खेत में जाकर खुद को गोली मार ली। मैनपुरी में तेज रफ्तार वाहन ने दो युवकों को कुचला, हुई मौत, नुमाइश देकर बाइक से लौट रहे थे घर, वाहन सहित चालक फरार। अयोध्या में मिले कोरोना के इक्कीस संक्रमित, नए संक्रमित मिलने से इलाके में मचा हड़कंप। शामली में थाने से चोरी हो गई कार, कोतवाली में खड़ी ब्रेजा से चोरों से भरा फराटा। भ्रूण लिंग जांच के खिलाफ स्वास्थ्य विभाग की छापेमारी, नौ आरोपी हिरासत में, मुख्य आरोपी मौके से फरार। बाराबंकी की निर्दयी सरकार टीचर की करतूत, कड़ी धूप में बच्चों से ढुलवाई ईंट, हाथों में छाले दिखाते हुए बोले नैनिहाल। पिछहत्तर जिलों की पिछहत्तर बड़ी खबरों में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. धन्यवाद।
कुछ भाव पुष्प।